नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel tips and trick. दोस्तों इस साल यानी कि 2021 में मैं solar system के ऊपर और solar के रिलेटेड प्रोडक्ट के ऊपर काफ़ी सारे वीडियोस में बनाने वाला हूं, ताकि आपके सभी सवालों के जवाब आपको मिल जाए। तो आज मैं आपको इस वीडियो में ये सोलर चार्ज कंट्रोलर है मेरे पास, इसके बारे में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं कि ये काम कैसे करता है, इसको इंस्टॉल कैसे करना है, इसकी खासियत क्या है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। साथ में मेरे पास ये battery indicator है, आपकी बैटरी कितने परसेंटेज चार्ज हुई है ये यहाँ पे इस डिस्प्ले में आपको दिखाई देगा। इन दोनों प्रोडक्ट के बारे में मैं आज आपको जानकारी देने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखना, पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए। तो चलिए देखते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों ये है amiciSmart Solar Charge Controller का मेन बॉक्स, और मेन बॉक्स के ऊपर यहाँ पे फोटो दी गई है और यहाँ पे MRP दी गई है 3200 रुपया, लेकिन ये आपको amazon से मिल जाएगा 1100 रुपये में। और यहाँ पे पीछे की तरफ एक कनेक्शन डायग्राम दिया गया है जिसमें पता चलता है कि solar panel और बैटरी और लोड तीनों को कहाँ पे कनेक्ट करना है, ये आपको इस डायग्राम में पता चल जाएगा। और साइड में कुछ स्पेसिफिकेशन दिए गए हैं इस चार्ज कंट्रोलर के। तो चलिए बॉक्स को ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि उसमें से क्या क्या मिलता है। तो ये एक कार्ड है कंपनी का जिसमें मोबाइल नंबर दिया गया है और कुछ डिटेल है, और एक यहाँ पे यूज़र मैनुअल मिलता है। और बाद में हमारा जो मेन प्रोडक्ट है सोलर चार्ज कंट्रोलर वो मिल जाता है। क्वालिटी तो काफ़ी अच्छी है और उसमें वायर के कुछ लग्स दिए गए हैं जिसमें हमें वायर को फिट करने के बाद इसे हमें यहाँ पे जो सॉकेट है उसमें फिट करना होगा। कंट्रोलर के ऊपर आपको कुछ डिटेल देखने को मिल जाएगी जहाँ पे रेटेड वोल्टेज जो है 12 वोल्ट और 24 वोल्ट है, यानी कि 12 और 24 वोल्ट की आप बैटरी कनेक्ट कर सकते हैं। इसका रेटेड करंट जो है वो 20 एम्पियर है और जो PV voltage है वो 50 वोल्ट है, क्योंकि उसके ऊपर जो panel लगेगी वो 260 वाट की लगेगी अगर 12 वोल्ट की है तो, और अगर 24 वोल्ट की है तो 220 वाट की आप मैक्सिमम लगा सकते हो।
ये सोलर चार्ज कंट्रोलर हर कैपेसिटी में अवेलेबल होते हैं, 10 एम्पियर, 20 एम्पियर, 30 एम्पियर, 40 एम्पियर। जैसी आपकी solar panel की कैपेसिटी होती है उस हिसाब से आपको सोलर चार्ज कंट्रोलर परचेस करना है। मैंने यहाँ पे 380 वाट की solar panel के लिए 20 एम्पियर का सोलर चार्ज कंट्रोलर मंगवाया है। सोलर चार्ज कंट्रोलर का काम होता है आपकी solar panel में से जो बिजली बनती है उससे आपकी बैटरी को चार्ज करना। और ये सोलर चार्ज कंट्रोलर तीन तरह की बैटरी चार्ज करता है। एक तो लीड एसिड बैटरी जो नॉर्मली हर इन्वर्टर के साथ होती है, दूसरी होती है लिथियम बैटरी और तीसरी होती है लिथियम आयरन फॉस्फेट बैटरी। इसमें दो USB port भी दिए गए हैं जिससे आप अपने मोबाइल को भी चार्ज कर सकते हो। तो जिन लोगों के पास अभी इन्वर्टर और बैटरी है लेकिन आपका इन्वर्टर जो है वो solar panel को सपोर्ट नहीं करता है, तो वैसे में आपको ये सोलर चार्ज कंट्रोलर परचेस कर लेना होगा, जिससे कि आपकी बैटरी जो है वो solar panel से डायरेक्ट जो है वो चार्ज हो जाए। तो यहाँ पे मेरे पास है luminous की 370 वाट की मोनो पर्क solar panel.
इसको मैं इस सोलर चार्ज कंट्रोलर के साथ कनेक्ट करने वाला हूं और मेरे पास बैटरी है luminous की ही है 150 AH की, और उसको मैं चार्ज करूंगा। तो चलिए इसका कनेक्शन पहले कर लेते हैं और बाकी का जो इसमें जो भी फंक्शन है वो मैं कनेक्ट करने के बाद आपको समझाऊंगा। तो चलिए पहले मैं solar panel को और बैटरी को इस सोलर चार्ज कंट्रोलर से कनेक्ट कर देता हूं।
दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पास है luminous का NXG 1100 model. ये एक solar इन्वर्टर है, लेकिन ये इन्वर्टर जो है सिर्फ 12 वोल्ट की solar panel को ही सपोर्ट करता है। और इसके साथ मैंने कनेक्ट किया है ये luminous की 150 AH की बैटरी को, और अभी मैं इस कंट्रोलर को भी इसके साथ कनेक्ट करने वाला हूँ बैटरी के साथ, क्योंकि ये कंट्रोलर जो है वो 12 वोल्ट और 24 वोल्ट दोनों तरह की solar panel को सपोर्ट करता है। तो मैं मेरे पास जो luminous की solar panel है 24 वोल्ट की, उसको मैं इसके साथ कनेक्ट करने वाला हूँ और इससे मैं अपनी बैटरी को चार्ज करने वाला हूँ। बाकी के जो कनेक्शन है इन्वर्टर के साथ वो सेम के सेम रहने वाले हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले बैटरी के साथ इस कंट्रोलर को कनेक्ट कर देते हैं।
दोस्तों इस कंट्रोलर के साथ मैं इस डिस्प्ले को भी कनेक्ट करने वाला हूं। ये जो डिस्प्ले है वो इंडिकेट करेगा हमारे बैटरी की जो कैपेसिटी है वो कितने परसेंटेज बैटरी हमारी चार्ज हुई है, डिस्चार्ज हुई है, वो हमें इस डिस्प्ले पे पता चलेगा। तो मैं इसको भी इसी के साथ कनेक्ट करने वाला हूं। तो यहाँ पे इसका जो नेगेटिव है इसको मैं इसके साथ कनेक्ट कर देता हूँ और इसका जो ये लाल वाला पॉजिटिव है वो बैटरी के इस पॉजिटिव टर्मिनल के साथ हम लोग कनेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये डिस्प्ले जो है वो ऑन हो चुका है जैसे हमने बैटरी के साथ कनेक्ट किया। तो देखिए 100% अभी बैटरी जो है वो चार्ज हो चुकी है और उसके जो वोल्टेज है वो भी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। तो ये डिस्प्ले काफ़ी ज़रूरी है, आपको पता चलेगा आपकी बैटरी कितने परसेंटेज चार्ज हुई है, डिस्चार्ज हुई है। तो इस डिस्प्ले को भी आपको परचेस करना है। ये आपको 600-700 रुपये में मिल जाएगा। ये भी MEC smart company का ही है। अब हम लोग क्या करेंगे, ये वाला जो टर्मिनल है वो हम इस चार्ज कंट्रोलर में जो पॉजिटिव है उसमें डालेंगे और नेगेटिव वाला जो है वो नेगेटिव में डाल देंगे। तो सबसे पहले हम लोग पॉजिटिव वाला डाल देते हैं। अब बाजू में जो है वो नेगेटिव वाला है तो उसमें हम लोग नेगेटिव टर्मिनल डाल देंगे। तो जैसे ही हम बैटरी को कंट्रोलर के साथ कनेक्ट करते हैं तो हमारा कंट्रोलर जो है वो उसका डिस्प्ले ऑन हो जाएगा। अब देख सकते हो डिस्प्ले ऑन हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा कंट्रोलर जो है वो बैटरी के साथ कनेक्ट हो चुका है और देखिए यहाँ पे जो बैटरी है वो भी इंडिकेट कर रही है। और यहाँ पे बाजू में solar का जो सिंबल है वो अभी तक नहीं आया है क्योंकि हमने अभी तक solar panel जो है वो कनेक्ट नहीं की है। तो हमें यहाँ पे दो जो पहले दो सॉकेट है उसके अंदर solar panel को कनेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे हमारा जो सेटअप है बैटरी के साथ वो पहले हमने कर लिया है। अब हम solar panel को कनेक्ट करते हैं और नेगेटिव टर्मिनल यहाँ पे आएगा, पॉजिटिव यहाँ पे आएगा। और छत पे मैंने solar panel को पहले से कनेक्ट किया हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग ये वायर जो है मैंने निकाल के रखे हुए, तो यहाँ पे पहले नेगेटिव टर्मिनल को मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। एक बात ध्यान में रखना होगा, जब भी हम लोग solar चार्ज controller को इंस्टॉल करते हैं तो सबसे पहले बैटरी को कनेक्ट करना है, बाद में solar panel को कनेक्ट करना है। ऐसा नहीं कि पहले solar panel को कनेक्ट करने के बाद बैटरी को कनेक्ट करें। तो दोस्तों यहाँ पे हमारी जो कनेक्शन है वो कंप्लीट हो चुकी है। ये पहले जो दो वायर है, ये रेड और ये वाला ब्लैक, वो solar panel में से आता है। ये लाल वाला जो है पॉजिटिव है, ये ब्लैक वाला जो है वो नेगेटिव है। और उसके बाद जो है ये रेड वाला जो है ये वाला, ये बैटरी में से आता है। और ये ब्लैक वाला जो है वो भी बैटरी का है नेगेटिव, और ये पॉजिटिव है। और ये जो मैंने एक डिस्प्ले लगाई है, बैटरी कितनी परसेंटेज चार्ज हुई है, ये उसके केबल भी मैंने इसी के साथ कनेक्ट किए हुए है। और दोस्तों यहाँ पे आप लास्ट में दो जो सॉकेट है वो आपको ब्लैंक रखने होंगे। यहाँ पे आप अपना लोड जो है यानी बल्ब या जो फ़ैन है उसको चला सकते हैं, लेकिन याद रहे वो फ़ैन या जो भी बल्ब जो भी लोड आप चला रहे हो वो डीसी में होना चाहिए। ज़्यादातर हमारे घर के अंदर जो इस्तेमाल होते हैं फ़ैन और बल्ब वो एसी में होते हैं, तो याद रखें डीसी अप्लायंस जो भी है इस पे आप चला सकते हो। दोस्तों अभी मैंने मेन सप्लाई जो है बंद कर दिया है, तो यहाँ पे जो लाइट है वो भी बंद हो चुकी है और इन्वर्टर जो है वो अभी बैटरी पे ऑन हुआ है। अब हमारी बैटरी जो है वो थोड़ी सी डिस्चार्ज हुई है, 61% हुई है। अब यहाँ पे क्या करेगा, solar charge controller जो है solar में से जो बिजली बन रही है उसे इस बैटरी को चार्ज करेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो एरो का जो निशान है वो ब्लिंक हो रहा है। इसका मतलब ये है कि solar में से जो बिजली बनती है उस बिजली से ही हमारी बैटरी जो है वो चार्ज हो जाएगी। तो यहाँ पे solar charge controller का यही काम होता है, solar panel में से जो बिजली बनती है उससे हमारी बैटरी को चार्ज कर देगा। तो दोस्तों आपको इस वीडियो से पता चल गया होगा कि हमारा solar charge controller जो है वो कैसे काम करता है। जब भी हमारे घर में पावर कट होगा तब solar charge controller solar panel में से बिजली लेके हमारी बैटरी जो है वो चार्ज कर देगा। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं, और कुछ जानकारी होगी तो मैं आने वाले वीडियोस में भी देने वाला हूं। तो अगर आपके मन में कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिख लेना, और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।